Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम दो स्टेट की स्टेट counseling की अपडेट के बारे में पता करेंगे। इसमें हम सबसे पहले हरियाणा के लुवास के registration स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ वेटनरी कॉलेज के लिए लाला लाजपत राय यूनिवर्सिटी है, जो अच्छी यूनिवर्सिटी है। इसके अंडर एक C O V S Hisar government veterinary college आता है और दो private वेटनरी कॉलेज आती हैं जो रोहतक और झज्जर में हैं। तो इनमें जो government का जो वेटनरी कॉलेज है हिसार का, उसमें हरियाणा के candidate ही apply कर सकते हैं जो हरियाणा की डोमिसाइल रखते हैं। लेकिन जो आ, बाकी दो वेटनरी private कॉलेजेज हैं उनमें मैनेजमेंट कोटा के लिए अदर स्टेट के candidate apply कर सकते हैं। उनकी फोर्टी फोर्टी सीट्स उनमें मैनेजमेंट seat की हैं और मैनेजमेंट के लिए जो उनकी fees है वो साढ़े पाँच लाख के समथिंग है। तो इस वीडियो में हम इस स्टेट के बारे में पूरी चर्चा करेंगे और mbbs के दूसरे स्टेट उड़ीसा के बारे में भी चर्चा करेंगे जिसके registration 29 से स्टार्ट होने हैं। तो सबसे पहले हम लुवास के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें जो इसके registration हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं और जो इसकी लास्ट डेट देखें हम registration की, वो ट्वेंटी सॉरी फिफ्टीन दिसंबर ट्वेंटी वन जो है वो विदाउट लेट fees है और ये लेट fees से सिक्स हंड्रेड लेट fees से ट्वेंटी टू दिसंबर ट्वेंटी वन रखी गई है इसमें। इसके बाद में हम इसकी fees की बात करें तो two thousand eight hundred rupees इसकी जनरल कैटेगरी के लिए, मैनेजमेंट कोटा के लिए, ईएसएम के लिए, एफएफ के लिए, PWD, EWS, Kashmiri migrant, J and K resident और मैनेजमेंट कोटा के लिए है इसमें। इसके अलावा seven hundred rupees S C B C category के लिए है और एनआरआई के लिए फोर थाउजेंड रुपीज़ इसमें fees है apply के लिए, registration के लिए। अब इसमें जो सी ओ वी एस हिसार का जो कॉलेज है, जो government कॉलेज है, उसमें जो हरियाणा के रेजिडेंट्स हैं उनके लिए सिक्सटी सीट्स हैं इसमें। और जो all india quota से वेटनरी की counseling होती है, जो वीसीआई counseling करवाती है, उसमें ट्वेल्व seat है। जो अदर स्टेट के candidate हैं वेटनरी में admission लेना चाहते हैं तो उदयपुर भी सॉरी बीकानेर, उदयपुर के बाद आप लुवास को फिल कर सकते हैं। हिसार की जो कॉलेज है उसको, ये भी अच्छा कॉलेज है। इसके बाद में कश्मीरी माइग्रेंट्स के लिए तीन seat है इसमें और जम्मू कश्मीर candidate के लिए तीन seat हैं, दो seat एनआरआई candidate के लिए हैं इस government वेटनरी कॉलेज में। इसके बाद में seat डिस्ट्रीब्यूशन इस प्रकार से है। इसमें ट्वेल्व seat एससी candidate के लिए हैं, बीसीए के लिए नाइन seat है, बीसीबी के लिए सिक्स seat है। इसमें ईडब्ल्यूएस के लिए थ्री सीट्स हैं, जो पीडब्ल्यूडी candidate है एक seat है इसमें।
और इसमें जो जनरल कैटेगरी के हैं हरियाणा रेजिडेंट के, उनकी 29 सीट्स हैं टोटल। तो ये seat डिस्ट्रीब्यूशन है। अब fees की हम इसमें बात कर लेते हैं। तो जो government का लुवास हिसार का वेटनरी कॉलेज है, उसकी जो फर्स्ट ईयर की fees है fifty two thousand three hundred seventy rupees है। second ईयर की forty five thousand four hundred seventy rupees है। second ईयर थर्ड ईयर की भी यही है और फोर्थ ईयर की sixty eight thousand one hundred fifteen है। और इसमें जो इंटर्नशिप है उसमें twenty four thousand nine hundred twenty rupees है इसमें। इसके बाद में हॉस्टल की अलग अलग fees दे रखी है। हॉस्टल सिक्योरिटी दे रखा है, इलेक्ट्रिसिटी चार्ज, हॉस्टल मेंटेनेंस दे रखा है, रूम रेंट दे रखा है। तो ये आप इसकी fees दे सकते देख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद में हम बात करते हैं आगे, इसमें जो private कॉलेजेज हैं, इस यूनिवर्सिटी के अंडर जो private कॉलेज आती हैं वो दो कॉलेज आती हैं, रोहतक का कॉलेज है और झज्जर का। एक बार seat मैट्रिक्स की इसमें बात कर लेते हैं तो state quota के लिए 50 परसेंट seat इसमें रिजर्व हैं जो हरियाणा के candidate हैं उनके लिए 50 परसेंट सीट्स इन दोनों कॉलेजेज में रिजर्व हैं। रोहतक में 28 सीट्स हैं और झज्जर में 40 सीट्स हैं इसमें। इसके बाद में हम जो वीसीआई सीट्स की बात कर लेते हैं तो जो private कॉलेज है इसका रोहतक का, उसकी 12 सीट्स हैं, वो all india quota में यानी कि वीसीआई counseling करवाता है। यानी कि हरियाणा स्टेट की दो कॉलेज, एक private कॉलेज और एक government कॉलेज, वीसीआई के अंडर उसकी counseling होती है, 15 परसेंट के अंडर आती है। लेकिन जो इनकी fees है वो मैनेजमेंट की fees ही लगती है जो all india quota के candidate हैं उनके लिए। मैनेजमेंट की सीट्स की बात करें तो 40 सीट्स इसमें रोहतक वाली कॉलेज में है और 40 सीट्स झज्जर की कॉलेज में है। तो इस प्रकार से ये कॉलेज दे रखी है इसमें, आप देख सकते हैं ये। अब हम यहाँ seat डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर लेते हैं। जो seat डिस्ट्रीब्यूशन है इनका private के लिए, वो seat डिस्ट्रीब्यूशन 15 और 19 इस प्रकार से है, ये आप देख सकते हैं इसमें। अब एक बार fees स्ट्रक्चर्स की बात कर लें इन private कॉलेजेस में, तो जो झज्जर की कॉलेज है उसकी जो fees है, आ, fees की अगर हम इसमें बात करते हैं तो इसमें five lakh fifty nine thousand rupees है। ये state quota के लिए भी सेम है और मैनेजमेंट कोटा के लिए भी सेम है। और जो पंद्रह परसेंट के अंदर ये कॉलेज आती है वहाँ से ट्वेल्व seat की counseling होती है, उसकी भी same fees five lakh fifty nine thousand है इसमें। तो इस प्रकार से या आप लुवास के लिए अगर हरियाणा के रेजिडेंट हैं या फिर अदर स्टेट candidate हैं तो भी आप private कॉलेज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं आगे mbbs bds admission के लिए। तो उड़ीसा स्टेट के registration भी अभी 29 नवंबर से स्टार्ट होने हैं, नोटिस इनका जारी हो चुका है। हालांकि उड़ीसा एक क्लोज स्टेट है, यहाँ के ही candidate, यहाँ के रेजिडेंट ही इस government कॉलेज के लिए इस स्टेट में अप्लाई कर सकते हैं, private कॉलेज के लिए भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, वो उड़ीसा स्टेट के candidate ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं और 29 नवंबर से इसके registration स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसे इसके registration स्टार्ट होंगे, किस प्रकार से आपने अप्लाई करना है इस बात के बारे में आपको पूरा बता दिया जाएगा आगे। तो मिलते हैं नई अपडेट के साथ में और स्टेट्स की जैसे जैसे counseling स्टार्ट होगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। फिलहाल इन दो स्टेट्स की ही ये अपडेट थी। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।